इस वीडियो में मैं E Invoice Portal का एक बेहतरीन फीचर के बारे में बताने वाला हूँ। ये फीचर है कि E Invoice से ही E Invoice का जो पोर्टल है उसी से आप डायरेक्ट E-way Bill बना सकते हैं। वो कैसे बना सकते हैं, तो जैसे ही आप E Invoice के पोर्टल पे लॉगिन करिएगा और उसका E Invoice जनरेटेड होना चाहिए, ठीक है। मतलब जिसका भी आपको E-way Bill बनाना है, अगर उसका E Invoice जनरेट किया हुआ है पहले से, तो आपको E-way Bill यहाँ से एकदम विद इन क्लिक आपका बन जाएगा। आपको यहाँ पार्ट ए जो है ऑलरेडी यहाँ पे सारा फिल्ड रहेगा, आपको सिर्फ पार्ट बी का इंफॉर्मेशन डाल के एंटर करके आपको क्या है उसको बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको कैसे करना है, तो E Invoice के पोर्टल पे लॉगिन करिए। यहाँ से लॉगिन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे एक टैब दिखेगा E-way Bill का। E-way Bill पे आप जैसे क्लिक करिएगा, यहाँ पे देखिए बोलेगा जनरेट E-way Bill, ठीक है। आप यहाँ पे जैसे इसके साथ जाइएगा तो आपको क्या दिखेगा, यहाँ पे आपको यहाँ तीन ऑप्शन दिखेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर, आईआरएन और डेट, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन दिखेगा। ये तीन ऑप्शन कहाँ से, जब आप E Invoice जनरेट करिएगा तभी आपके पास एक्नॉलेजमेंट नंबर आएगा, तभी आपके पास आईआरएन आएगा, तभी आपके पास डेट आएगा। तो आपको क्या करना है, आप तीनों में से किसी एक को भी सेलेक्ट करके, जैसे मान लीजिए हम डेट को सेलेक्ट करते हैं और आज का करते हैं, तो आज का अगर किसी इनवॉइस का अगर मान लीजिए यहाँ पे डिटेल्स अगर मान लीजिए कि ये इसका E-way Bill नहीं बना हुआ है, ठीक है, तो इस केस में आपको क्या करना है, ये आ गया। आपके पास अगर एक्नॉलेजमेंट है तो एक्नॉलेजमेंट भी आप अगर सेलेक्ट करके एक्नॉलेजमेंट नंबर डालिएगा तो आपका आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे देखिए पार्ट ए को जितना भी पार्ट ए का जो सारा ऑप्शन था वो यहाँ पे प्री फिल्ड आ रहा है, है ना, क्योंकि E Invoice जनरेटेड है। अब आपको क्या करना है इसमें, अब आपको सिर्फ पार्ट बी जो होता है उसका यहाँ पे देखिए डिस्टेंस भी ऑटोमेटिकली लिया हुआ है। अब आपको यहाँ पे ट्रांसपोर्टर आईडी अगर है तो ट्रांसपोर्टर आईडी डाल देना है, मतलब जो रजिस्टर्ड ट्रांसपोर्टर होता है उसका, या तो फिर डिस्टेंस, डिस्टेंस तो ऑटो कैलकुलेटेड लिया हुआ है पिन टू पिन, यार डाल दीजिए यहाँ पे जो लिया हुआ है उसी को। उसके बाद mode of transportation road rail air shipment ये हो गया, vehicle detail regular vehicle number, मतलब जो पार्ट बी है उसको डाल के और आपको सेव कर देना है। यहाँ से डायरेक्ट आपका क्या हो जाएगा, E-way Bill बन जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही बेहतरीन फीचर है जो कि E Invoice Portal पे ही दिया हुआ है। Thank you.